चलो अब विधि को पढ़ लेते हैं। तो पहली जो हमारे यहाँ जो स्थापना होती है श्री विद्या काली तंत्र में पहला दिया गया है तांत्रोक्त गुरु पूजन। ये सुबह की क्रिया होती है। सबसे पहले उठते ही, बेड पर बैठते ही आप लोग ये क्रिया पूरी कर सकते हो। गुरु को अपने अंदर स्थापना करना, गुरु की शक्ति सभी देवियों के बीज मंत्रों में है, उस बीज मंत्रों को अपने अंग में अलग-अलग जगह पे स्थापना करना होता है। So let us do that. तांत्रोक्त गुरु पूजन, चौर महामंत्र न्यास। पहले जो जप करते हैं हम ओम रोम ओम रोम, इसका जाप करते हैं। तो ओम रोम जो है वो शिव जी का मंत्र है, सदाशिव गुरु वही है। तो पहला 108 बार जपते हैं, फिर हम लोग 21 बार कर लेते हैं। ओम रोम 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 ओम रोम। तो ये गुरु यानी शिव, सबसे first thing in the morning भगवान शिव वही गुरु रूप में है, वही हमारे अंदर बैठे हैं। यहाँ पर मंत्र दिया रोम, ठीक है, शिव का मंत्र, पुरुष है इसलिए, और वह स्त्री हो जाती है तो वो मंत्र हो जाता है रीम, ई की मात्रा लग जाती है, ठीक। उसके बाद अब अंगों के पे और सारे अंगों पर उन मंत्रों को ज, को रखना है। तो पहला मंत्र होता है क्रीम, क्रीम होता है काली का मंत्र, तो कहाँ? हृदय पर cream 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 cream. उसके बाद नेत्रों पर रीम, दोनों नेत्रों पर 20 बार करना, 10 बार इधर 10 बार इधर, रीम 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 रीम। फिर कान पर रीम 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 रीम। फिर नाक पर हुम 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 हुम। फिर मुख पर स्त्रींग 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 स्त्रींग। फिर नाभि पर क्लींग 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 क्लींग।
फिर लिंगमूल और गुदाद्वार, ये हम लोग को भावना से करना है, ठीक है। तो ये हमारा स्वाधिष्ठान चक्र है और हमारा मूलाधार चक्र है। तो मूलाधार चक्र कहाँ होता है? स्पाइनल कॉर्ड जहाँ पर रीढ़ की हड्डी जहाँ रुकती है, हम जहाँ बैठे हैं टेल बोन, वो हमारा मूलाधार हुआ। उसे चार उंगल ऊपर जाओगे तो आपका स्वाधिष्ठान हो गया, ठीक है। तो लिंग मूल पर हंसाओ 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 हंसाओ। मूलाधार पर bloom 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 bloom. फिर भ्रू मध्य थर्ड आई, हुम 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 हुम। सिर पर रिंग स्रिंग क्लिंग रिंग स्रिंग क्लिंग रिंग स्रिंग क्लिंग रिंग स्रिंग क्लिंग। फिर गुरु का ध्यान करना होता है सवेरे। तो गुरु का ध्यान करने के लिए हृदय से लेकर के मूलाधार, ये पूरे इसमें गुरु का ध्यान करना होता है। तो ध्यान कैसे करते हैं? तो गुरु जो है वो दो मुद्रा में है, वर और अभय। मतलब आपको गुरु वरदान दे रहे हैं और आपको गुरु अभय दान दे रहे हैं। अभय दान देने का अर्थ है डरो मत, आप इस रास्ते पे चल पड़े हो, निर्भय होकर के इस रास्ते पर चलना। कभी भी कोई चीज डराए गुरु के चरण को पकड़ लेना और गुरु के इसी भाव को याद करना रोज सुबह उठ करके, हे गुरुदेव आप वरदान दे रहे हैं, मुझे पता है हम जिस काम पर निकलेंगे आपकी कृपा हमारे साथ है, बस। हे गुरुदेव हमें किसी फेलियर से डर नहीं लगता, हमें किसी व्यक्ति से डर नहीं लगता, हमें किसी सिचुएशन से डर नहीं लगता, क्योंकि आप हमारी रक्षा कर रहे हो। तो वरदान अभयदान। और कैसे गुरु? ज्ञानानंद में, ये गुरु ज्ञान स्वरूप है, गुरु आनंद स्वरूप है। आपको जीवन में जो भी परिस्थितियां आएंगी उन सबसे कैसे आपको डील करना है, कैसे आपको लड़ना है, कैसे आपको झेलना है, ये सबका ज्ञान देने वाले गुरु हैं और आपके जीवन में आनंद भरने वाले गुरु हैं। तो गुरु कैसे? ज्ञान आनंदमय साक्षात सर्व ब्रह्म स्वरूपकम, हर एक चीज में गुरु ही बैठे हुए हैं ब्रह्म स्वरूप में। फिर कहते हैं ध्याये शीर्षि शुक्लाब्जम द्विभुजम द्विनेत्रम गुरु, कि गुरु को यहाँ पर याद करो, सर के ऊपर यहाँ पर एक कमल खिला हुआ है, आपका हृदय रूपी कमल वो इस सर तक बढ़ गया है और उसमें गुरु बैठे हुए हैं। कैसे? दो हाथ वाले हमारे गुरु बैठे हुए हैं इस मस्तिष्क रूपी कमल में, और उनके दो आंखें हैं, बड़े सुंदर करुणामय विग्रह, करुणामय आंखें हैं कि गुरु के नेत्रों से करुणा की तरंगे बह रही हैं। तो जब ऐसे गुरु का दर्शन करना, ये तो संस्कृत में लिखा गया, लेकिन भावना में गुरु की आंखों से बस करुणा बह रही है और वो करुणा में आप डूब रहे हैं, भीग रहे हैं। करुणामय विग्रहम और गुरु ने सफेद वस्त्र पहने हुए, श्वेतांबर परिधानम श्वेत माल्यानुलेपनम, उन्होंने श्वेत स्फटिक की माला धारण की है। और वराभयकरम शांतम करुणामय विग्रहम, वर दे रहे हैं, अभय दे रहे हैं, बहुत शांत गुरु हैं, करुणा के विग्रह हैं। और उनके वाम भाग में उनकी शक्ति साक्षात भवानी वो बैठी हुई है कि गुरु यानी सदाशिव, तो उनकी शक्ति बैठी हुई है साथ में। वरा वामेनोत्पल धारणियम शक्त्या लिंगितम विग्रहम, अपने शक्ति को साथ में आलिंगित करके गुरु और शक्ति दोनों साथ में बैठे हुए हैं। इनको याद करना है, दोनों इनके मुख को याद करना है। और क्या कर रहे हैं दोनों जन, शिव और शक्ति, सदाशिव और ये जो हमारी पराम्बा, दोनों भगवती, यही हमारे गुरु हैं। ये दोनों मुस्कुरा रहे हैं और हमको आशीर्वाद दे रहे हैं। साधक अभीष्टदायकम, साधक के सभी अभीष्ट को पूर्ण करने का आशीर्वाद दे रहे हैं। तो शुरुआत आपके देह गुरु से होती है और यही देह गुरु जो है ये शिव शक्ति का मिलित स्वरूप है। ऐसे भाव में इनका ध्यान करना है। तो गुरु का ध्यान मैं मंत्र पढ़ देती हूँ। ओम वराभयकरम शांतम शुक्लवर्णम सशक्तिकम ज्ञानानंदमयम साक्षात स्वर ब्रह्म स्वरूपकम ध्याये शिरसि शुक्लाब्जे द्विनेत्रम द्विभुजम गुरुम श्वेतांबर परिधानम श्वेतमाल्यानुलेपनम वराभयकरम शांतम करुणामय विग्रहम वामेनोत्पलधारण्यम शक्त्यालिंगितम विग्रहम स्मेरानंदम सुप्रसन्नम साधकाभीष्ट दायकम। फिर गुरु हृदय में और मस्तिष्क में बैठ गए, फिर गुरु की मानसिक पूजा करनी होती है। तो मानसिक पूजा हम किससे करते हैं? पंच तत्वों से करते हैं। लेकिन पंच तत्व क्या? पृथ्वी तत्व, अग्नि तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व और वायु तत्व और आकाश तत्व। ये पंच तत्व को हम गुरु को समर्पित करते हैं। दीप से, धूप से, पुष्प से, नैवेद्य से, और जो भी हमारी पूजा है वो सब कुछ हम गुरु के चरणों में समर्पित करते हैं। तो ऐंग कनिष्ठ में मेथड दिया गया है। ऐंग कनिष्ठिकाभ्याम लम पृथ्व्यात्मकम गंधम सशक्तिकम श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। ऐंग अंगुष्ठाभ्याम हम आकाशात्मकम पुष्पम सशक्तिकम श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। ऐंग तर्जनीभ्याम यंग भागवात्मकम धूपम सशक्तिकम श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। ऐंग मध्यमाभ्याम रमहृदयात्मकम दीपम सशक्तिकम श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। ऐंग अनामिकाभ्याम मम अमृतात्मकम नैवेद्यम सशक्तिकम श्री गुरु समर्पयामि नमः। ऐंग करतल पृष्ठभ्याम संसारवात्मकम तांबूलम सशक्तिकम श्री गुरु समर्पयामि नमः। अभी तो मैं तेजी से पढ़ दी हूँ, चिंता मत करना, फॉलो अप क्लासेस होंगी, वॉलंटियर्स आपको रोज सिखाएंगे, यहाँ पर शिविर में भी सिखाया जाएगा, उसके बाद जूम पर भी सिखाया जाएगा। इसकी वीडियोस ऑलरेडी बन चुकी हैं, इसकी वीडियोस भी ऑलरेडी बन चुकी हैं, तो आप लोग वीडियोस भी देख करके आगे चल के सीख जाओगे। अगले शिविर में आओगे आप लोग परफेक्ट हो जाओगे, ये मुझे पता है।
इतनी सारी संस्कृत पढ़ते नहीं बनेगा तो केवल बीज मंत्रों को पढ़ना, बीज मंत्रों को, और जो भी आपका गुरु स्तोत्र आप पढ़ सकते हो। और बस भावना से गुरु को दीप दिखा देना, गुरु को धूप दिखा देना, गुरु को पुष्प अर्पित कर देना, नैवेद्य अर्पित कर देना, बस भावना से, ठीक। उसके बाद न्यास करने की विधि होती है। सुबह सुबह कोई हाथों में गुरु को बिठा लेते हैं। सबसे सरल, आप वो टेबल देखोगे ना तो उसमें तीन नहीं चार दिए गए, पेज नंबर 19 पर आप देखोगे उंगली दी गई है, फिर न्यास मंत्र एक दिया गया, फिर न्यास मंत्र दो दिया गया, फिर न्यास मंत्र तीन दिया गया है। आप कोई भी एक न्यास मंत्र से कर सकते हो। पहले सिंपल वाला करते हैं, न्यास मंत्र एक से करते हैं, ठीक है। तो पेज नंबर 19 का पहला टेबल, तो अंगूठा पहला, पहला क्या दिया, उंगलियां दी, अंगूठा, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका, कनिष्ठिका और करतल। मालूम है ना सबको ये पांच चीज वीडियो पे है, दूर वालों को शायद दिखाई नहीं देता होगा क्लियरली, फिर भी अंगूठा है, अंगूठा यानी अंगूठा, तर्जनी यानी ये अंगूठा, तर्जनी, फिर लंबी वाली उंगली मध्यमा, फिर तीसरी वाली उंगली अनामिका, फिर चौथी वाली उंगली छोटी उंगली कनिष्ठिका, फिर कर यानी पाम्स, तल, कर पृष्ठ, ठीक है। तो क्या करना होता है न्यास के लिए? सिंपल न्यास, श्री अंगूठे पे पहले श्री गुरुवे नमः, अंगूठे पे घुमा लो उंगली, अंगूठा है ना अंगूठा, उंगली से घुमाओ, श्री गुरुवे नमः। फिर तर्जनी में श्री गुरुवे नमः, फिर मध्यमा में श्री गुरुवे नमः, फिर तीसरी उंगली अनामिका में श्री गुरुवे नमः, फिर लास्ट वाली उंगली श्री गुरुवे नमः, फिर श्री गुरुवे नमः, श्री गुरुवे नमः। सिंपल बेसिक करन्यास, ठीक है। फिर दूसरा मंत्र दिया, न्यास मंत्र दो, उसमें क्या लिखा गया है? गाम गीम गुम गैम गोम गहा। तो क्या करने का? अंगूठा पे गाम गिम, पहली उंगली तर्जनी, गुम गेम गोम गंग गा, ठीक है। फिर तीसरा तीसरा न्यास मंत्र, अंगूठे पे श्री, अभी उसमें तुम देखोगे ना तीसरा न्यास मंत्र में, तो मंत्र देखो पहले, मंत्र को पहला जो अक्षर है ना वर्टिकल देखो, श्री, पहले लाइन में श्री है, दूसरे लाइन में गु है, तीसरे लाइन में र है, फिर व, फिर नमः ऐसा लिखा है। तो बीज श्री गुरुवे नमः के एक एक अक्षर से हम लोग कर रहे हैं। तो श्री अंगुष्ठाभ्याम नमः, घू तर्जनीभ्याम स्वाहा, र मध्यमाभ्याम वषट, व अनामिकाभ्याम हुम, न कनिष्ठिकाभ्याम वषट, म करतल करपृष्ठिभ्याम फट। अब प्रश्न उठता है तीनों में से किससे करें? एकदम बिगनर में पहले वाले से करो, एकदम बिगनर, एक महीना केवल श्री गुरुवे नमः की प्रैक्टिस करो। फिर जब तुम एक्सपर्ट हो गए उसमें तो दूसरे मंथ में गाम गिम गुम से करो। जब तुम उसमें एक्सपर्ट हो गए तो तीसरे मंथ में लास्ट वाले से केवल करो। तीनों करने की जरूरत नहीं एक साथ, स्टेप बाय स्टेप। पहला महीना सिंपल वाले से, दूसरा महीना दूसरे वाले से, तीसरा महीना तीसरे वाले से। समझ में आया? इजी। बाकी चिंता मत करना, सीख जाओगे सब। तो ये हो गया करन्यास। फिर तंत्र में और एक चीज होता है अंगन्यास। अंगन्यास, अंग यानी षडंग न्यास, इसकी भी वीडियो बनी है, पता नहीं।
वीडियोस ऑलरेडी
ओके, सबकी वीडियोस बन चुकी है ओके चैनल पर,
डली हुई है ऑलरेडी।
और डल भी ग्रुप में भी डाली हुई ना, सबको दे दिए ना,
वो प्राइवेट वीडियोस है।
पहले नहीं, पब्लिक भी किए थे ना, आपने बोला था आपने।
पब्लिक के अभी दोबारा पब्लिक कर देंगे प्राइवेट है।
ठीक है। तो इसकी सारी वीडियोस बनी हुई है, बट सीखोगे आप लोग पर्सनल में, पब्लिक है। ओके,
बट अभी इनको पता नहीं, इनको शेयर कर देंगे।
लिंक शेयर
प्लीज शेयर, तो आप लोगों को वीडियो शेयर कर दी जाएगी, तो आप लोग सेव, अपना सेव कर लेना, स्टार कर लेना व्हाट्सएप पे,
ये भी डालूँगी, ये भी एडिट करके वापस डालूँगी।
हाँ ठीक है, ये वाला भी एडिट करके डाल देना, तो आप लोगों को देख करके आप लोग सीख लोगे और वॉलंटियर्स आपको सिखाएँगे, ठीक है ना। तो अंग में याद करो, तांत्रिक लोगों को ये सब आना चाहिए। षडंग, छह अंग होते हैं, षड, षड यानी छह। कौन कौन से अंग? तो यहां से शुरू होता है हृदय, सिर, शिखा, फिर कवच यानी शोल्डर्स, फिर तीन नेत्र, तीन नेत्र, वन टू थ्री नेत्र, और फिर अस्त्र होता है। अस्त्र ऐसे बनता है, बंदूक, फिर ऐसे सर लेफ्ट से घुमाते हैं सर के ऊपर से, और फिर इसको आके मारते हैं, इसको बोलते हैं षडंग। याद रहेगा? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। लेफ्ट से, लेफ्ट से घुमाओ अपने ऊपर, पीछे से लेके आओ। लेफ्ट कंधे पे रखो अस्त्र अपना, बंदूक इधर रखो, कंधे से बंदूक चलानी है अपने को, अपने कंधे से, ओके, दूसरे कंधे से बंदूक नहीं चलाना। <laughs> अपने कंधे से, अपने ऊपर कोई भी चीज नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। लेफ्ट हैंड साइड से, लेफ्ट, लेफ्ट कंधा, इजी ओके तो फिर क्या करना है अभी? सेम चीज, श्री गुरुवे नमः, श्री गुरुवे सिर, श्री गुरुवे नमः, श्री गुरुवे नमः, श्री गुरुवे नमः, श्री गुरुवे नमः, श्री गुरुवे। फिर न्यास नंबर टू, गाम गिम गुम गैम गौम गैम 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 गौम गह, हो गया। फिर और एक है श्री हृदय नमः, गु शीर्षे स्वाहा, र शिखाय वषट, वै कवचाय हुम, न नेत्रत्रय वषट, मह अस्त्राय फट। उसके बाद ओम परम तत्वाय नारायण गुरुदेव नमः का जाप करना है 108 बार, यानी एक माला। ओम 108 हुआ तो 108, सुबह सुबह को कर लिया आपका, तो आपका गुरु पूजन हो गया, यानी आपके अंदर गुरु की शक्ति बैठ गई, पूरे दिन गुरु आपका कल्याण करते रहेंगे। उसके बाद सारा मंत्र जपने के बाद एक सेकंड बोलती हूँ, एंग करके एंग मंत्र से योनि मुद्रा दिखा करके उनको समर्पित करते हैं। वो एंग मंत्र आपको बताऊंगी बाद में, योनि मुद्रा वॉलंटियर्स आपको बता देंगे। और उसके बाद गुरु का स्तोत्र है, जब आप उठोगे अपने बिस्तर पर से, अखंड मंडलाकारम व्याप्त मीन चराचरम तत्पदम दर्शितम येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। तो ये रोज सुबह सुबह एक बार एक तांत्रिक गुरु पूजा, take some time to master it. बोलो, नहीं बोलो,
नहीं, वही पूछना था, बेड पे ही करना है।
बेड पे ही फर्स्ट
मंत्र का जाप कैसे करना है कि मानसिक कर वो देखना है वर्ड कि ऐसा परम तत्व आया है तो उसको देख लिखना है मानसिक या सिर्फ उनका नाम।
मानसिक, मानसिक, हाँ मानसिक जाप में अलग अलग तरीके होते हैं बिगनर्स के लिए। एक तरीका है कि आप उस उन मंत्रों को देखो अपने अंदर, सोने गोल्डन कलर में लिखा, रेड कलर में, एक तरीका ये है ओम ब्रह्म तत्व नारायण गुरु नमः। दूसरा तरीका ये है गुरु के पिक्चर को याद करो, अगर गुरु के पिक्चर नहीं आता तो नारायण के पिक्चर को याद करो, ये भी एक तरीका है। So either ways you can do, ठीक है ना, जिससे भी आपका मन केंद्रित हो सके। अगर वो नहीं हो रहा है भगवान शिव को याद कर लो। ये सब मिक्स हो रहे हैं, नो प्रॉब्लम, ये भी चल जाएगा। क्योंकि अभी हमने अपना काम क्या है, पहले फोकस लाना, फोकस लाना, फोकस लाना। सो फोकस इज इंपॉर्टेंट। कोई भी ऑब्जेक्ट के साथ फोकस करने को कोशिश करो। बेस्ट इज गुरु का तस्वीर को सामने रख लो, ये भी कर सकते हो। बेडरूम में गुरु की तस्वीर रख लो तो घूम के उनको देख लो सुबह को, उनको फोकस करके। अच्छा, आंख खोल कर भी कर सकते हो, नॉट ओनली क्लोज आइज। आंख खोल के भी गुरु की तस्वीर को रख लिया और त्राटक किया और एक बार उसको मतलब देखते देखते ओम प्रभु नारायण गुरु बिना, ओम प्रभु नारायण गुरु बिना, बिना ब्लिंक किए करते गए। फिर जब आंख बंद होगा तो वो इमेज यहाँ बैठ जाएगी नेगेटिव, फिर उसको ध्यान करो जब तक कि वो लोप नहीं हो जाती, then open the eyes. So ये भी एक तरीका है। तो ध्यान के अलग अलग तरीके। कुछ नहीं होगा, गुरु के चरण याद आ जाए, चरणों पर ध्यान कर लो। गुरु का कोई भी अंग अंग पे ध्यान कर सकते हो, कुछ भी ऐसा है जो भी तुम्हारे ध्यान में आ गया उसको ध्यान करो। दैनिक पूजा अनुष्ठान, आप लोगों को जो मास्टरी करनी है इसकी भी करनी पड़ेगी, अभी नहीं करनी पड़ेगी। फर्स्ट मास्टरी तांत्रिक गुरु पूजन, फिर दैनिक पूजा अनुष्ठान। इसमें क्या है, ये सिंपल है बहुत। पहले गुरु गणेश आवाहन, तो गुरु मंत्र दिया गया ओम गम गुरुभ्यो नमः, और गणेश जी का मंत्र ओम गम गणपते नमः। फिर शुद्धि मंत्र दिया गया। आप लोग साधना करने बैठोगे या घर में पूजा करने भी बैठोगे, कभी भी कोई भी पूजा, समझो गणेश उत्सव आ रहा है, अब आप लोग बुक ढूंढते बैठते कौन सी बुक से पूजा करें, आपकी ये बुक है, खोलना, इसी से ये जो दैनिक पूजा अनुष्ठान दिया ना, बस इसी को करना, फिर बाद में गणेश जी के मंत्र जप लेना है ग्यारह माला, फिर गणेश जी की आरती उतारनी, हो गया आपका गणेश पूजा। दिवाली आने वाली है, लक्ष्मी पूजा कैसे करें, बस दैनिक दैनिक पूजा अनुष्ठान खोलना, ये पूरा ऐसे कैसे करना, गुरु तांत्रिक गुरु पूजन और ये करना। फिर लक्ष्मी जी का मंत्र जो भी मिला होगा, जो भी आपको करना है कर लो, कुछ नहीं आता lalitha sahasranamam पढ़ लो, श्री सूक्त पढ़ लो, ये सब लक्ष्मी जी की पूजा है, ये कर लो तीन चार दिन, और फिर लक्ष्मी जी की आरती उतार लो, पूजा हो गया। हनुमान जयंती आई, दैनिक पूजा अनुष्ठान खोलो, कर लो, ठीक है। और रोज करना है, दैनिक मतलब डेली, तो डेली आप कर सकते हो इसको। तो इसमें आया शुद्धि मंत्र, तो शुद्धि मंत्र में इसमें लिखा हुआ है आपके पास हमेशा पूजा में आचमन होना चाहिए, ऑलवेज। ये बेसिक पूजा है, ये ये फाउंडेशन है पूजा की। अभी समझ लो srividya वालों, यहां से शुरू होगी और कल कल या परसों पात्र साधन होगा। पात्र साधन में इसका एक्सपैंडेड वर्जन है, ये पहले परफेक्ट करते हैं, फिर उसके एकदम बड़े वाले वर्जन पे हम जाते हैं। सिखा तो मैं आपको बड़ा वाला वर्जन दूंगी, लेकिन बड़ा वाला बड़ा वाला जो वर्जन है ना, रोज कुछ लोग कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे। तो जो लोग रोज नहीं कर पाते उनको ये छोटा वाला वर्जन करना चाहिए, ये आप लोग को आना चाहिए, आप लोग पंडित बन जाओगे। तो पहले पहले हमेशा जल रहना चाहिए, जल को हाथ में लो और अपने ऊपर छिड़को, और छिड़कते समय जो मंत्र पढ़ते वो ये है, ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थाम गतो पीवा या स्मरेत पुंडरीकाक्ष सर्व बाह्य अभ्यंतर सूची। अब शुरू शुरू में मंत्र बड़े कठिन लगेंगे, माँ हमको संस्कृत नहीं आती तो क्या करें, अशुद्ध उच्चारण हो गया तो अपराध हो जाएगा क्या माँ?
कोई अपराध अपराध नहीं होगा। ऐसे कोई मंत्र नहीं अपराध वाले मंत्र ये। ये कोई हम लोग समझ में ना, ये बच्चों ये बच्चों वाले मंत्र है, इसका अर्थ एक ही है, कैसी भी अवस्था हो तुम्हारी, शुद्ध अवस्था में हो या अशुद्ध अवस्था में हो, कहने का अर्थ है तुमने, तुम्हारे पास टाइम नहीं था नहाने को भी, अब तुम्हारे को लेकिन माला जपनी है ग्यारह माला, अब तुम नहाए धोए नहीं हो, अब तुम बैठ गए आसन लगा के, अब अशुद्ध अवस्था देखा जाए ना तो बोलो भैया ये मंत्र बोलो कि तीन बार अगर पुंडरीकाक्ष विष्णु को याद कर लिया तो कैसी व्यवस्था हो तुम पवित्र हो गए। समझ आई बात? तुम नहाए धोए नहीं, ये नहीं कि नहाए धोगे नहीं, ये सब ये सब ना तांत्रिक लोगों के शॉर्टकट्स हैं। <laughs> इसका मतलब ये नहीं कि नहाओ धोगे नहीं, नहाना है। बट मैं उनको बता रही जैसे कोई स्मशान साधना कर रहा है और तो नहाया धोया नहीं है, कहाँ मिलेगी? तो यही मंत्र जप लेंगे। हम ट्रेन में चल रहे हैं, हमारे पास टाइम नहीं है, हमारे पास, हमारे सुबह को पाँच बजे को जाना ऑफिस को, और ट्रेन में बैठे अब क्या करोगे, कहाँ से जल लोगे, नहीं छिड़क सकते जल, आचमन पात्र नहीं है, क्या करोगे? ये मंत्र बोलोगे, तीन बार विष्णु को याद करोगे तो विष्णु विष्णु विष्णु, उससे क्या होगा? एक बार विष्णु बोला बाहर का शरीर शुद्ध, दूसरी बार विष्णु बोला मन शुद्ध, तीसरी बार विष्णु बोला अंतर मन शुद्ध, अंतर चेतना शुद्ध, हो गया मन बुद्धि चेतना सब पवित्र, और फिर लगे माला जपने, काम हो गया। तो
ट्रेन कार में नहीं करना है ना?
करना नहीं, हर जगह कर सकते हो,
ट्रेन में ट्रैवलिंग में कर सकते।
हर जगह कर सकते हो। इस मंत्र का अर्थ यही है कि अपवित्र हो या पवित्र हो, अपवित्र पवित्रो वा, whether I am pure whether I am impure, सर्वावस्थाम, हर अवस्था में, गतो अपि किसी भी अवस्था में हम चले गए, फिर भी यह स्मरेत, जो याद करता है किसको, पुंडरीकाक्ष। पुंडरीकाक्ष कौन? जो हृदय में बैठे भगवान, जिनके कमल नयन है। यह स्मरेत पुंडरीकाक्ष सर्व बाह्य, मतलब बाहर का भी, अभ्यंतर, अंतर का भी सब कुछ शुद्ध हो जाता है। ये इसका अर्थ है।
माता ये जैसे देह पूजा अनुष्ठान और जो माला जप हम कर रहे हैं वो ट्रैवलिंग में कर सकते हैं?
हाँ, मैं ये सब शॉर्टकट तुम लोगों को बता रही हूँ अभी। प्रैक्टिस घर पे करनी चाहिए कोशिश करके, बट अगर किसी के रियली में इतना वर्क होता है ना, आजकल वर्क का इश्यू है, तो आप ट्रेन में बैठ गए, अपना आसन लगाओ और बिल्कुल याद करो कि अगर थोड़ा जल रहेगा बॉटल में पानी लेके छिड़क लो अपने ऊपर, उधर ही अपना बना लो सब, ट्रेन ही तुम्हारी ना, समझ में आना, कर लो, कोई तकलीफ नहीं, ठीक है। और माला लो, एक घंटा बस जपते रहो जपते रहो, ट्रांजिट में हो, कर लो, ठीक। फिर शिखा बंधन, ओम मणि धारणी वज्रणी माँ प्रतिश्री रक्षक हुम हुम फट स्वाहा। इसका अर्थ क्या है? शिखा क्यों बांधते? शिखा बांधते समय ना थोड़ा सा चोटी लेना होता है और थोड़ा खींचना होता है, थोड़ा सा। क्यों खींचना होता है? अटेंशन।
ठीक है ना, क्या पूरा ध्यान इधर आना है। और बोलते हैं हम लोग कि हमारी रक्षा रहे, हम जिस भी हालत में अभी जप कर रहे हैं हमारी रक्षा होती रहे। फिर भस्म को धारण करना है। भस्म का धारण करना, त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्योर्मोक्षे मामृतात्। ऐसे तो हम तिलक धारण करते हैं रिचुअलिस्टिक भावना में क्या समझो, क्या धारण कर रहे हैं? भस्म। भस्म कहाँ से निकलती है? ऐसे से निकलती, चिता से निकलती। तो ट्रेन में किसकी चिता बनाओगे, कहाँ से लाओगे?
कल्पना करिए।
चिंता का चिता चिता, चिंता का चिता चिता। <laughs> हम याद रहेगा ना बराबर, बैठना, चिंता का चिता चिता चिंता, जलाया उसको, फूक फूक डाला। अब धारण कर लो भगवान शिव। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्योर्मोक्षे मामृतात्। शिवमय बन गए, शिव के अंश। याद करो तुम शिव के पुत्र हो, हर हाल में तुम शिव के पुत्र हो, त्र्यंबक के पुत्र हो, समझ में आया ना? त्र्यंबकम यजामहे, हम उस त्र्यंबक उस शिव की पूजा करते हैं। सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, जो हमारे जीवन में सुगंध भर दे, सुगंधी पुष्टिवर्धनम, अच्छे अच्छे सुगंधित चीजों से हम उनकी पूजा करते हैं। उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्यु और मोक्षे मामृतात्, हे भगवान शिव हम इस समय आपकी पूजा कर रहे हैं, अगर मृत्यु आने लिखी हो कोई बात नहीं है, हमको ऐसी मृत्यु देना जैसे पका हुआ फल आसानी से पेड़ से निकल जाता है। ये इसका अर्थ है। अगर प-, फल कच्चा है ना, खींचोगे ना तो उसमें से वो फल टूटता तो, लेकिन खिंचा खाची होती है। प्राण निकलने हो तो आपका नाम लेते लेते प्राण निकल जाए, समझ में आए? तो त्र्यंबकम यजामहे कि अब हमने इस शरीर से, इस मन से, इस अंतर मन से जो कुछ भी चिंताएं थी सबको निकाल दिया। कोई ऐसे वैसे कर्म किए उसकी भी चिता लगा दी। हम तो शिव के भक्त हैं, शिवांश हैं, शिव शक्ति के पुत्र हैं। हे भगवान हम आपको अपने मस्तक पर धारण करते हैं, आप ही शिव हैं, आप ही गुरु हैं, आपको अपने मस्तक पर धारण करते हैं, आप ही का नाम लेते लेते जाना लिखा हो तो आप ही का नाम लेते लेते जाएंगे, हमेशा इस भावना से। ठीक है, चलिए उसके बाद अब भगवान को धारण कर लिया, अब आचमनी करनी होती है। तो आचमनी में क्या लिखा होता है? एंग आत्म तत्व शोध्यामि, क्लीम विद्या तत्व शोध, ह्रीम विद्या तत्व शोध्यामि, क्लीम शिव तत्व शोध्यामि, एम ह्रीम क्लीम सर्व तत्व शोध्यामि। और फिर उसके बाद हाथ को धोना होता है। इसका अर्थ क्या होता है?
एंग यानी बीज मंत्र सरस्वती का वाक बीज मंत्र ही है। इससे हमारे आत्म तत्व की शुद्धि हो, चेतना की शुद्धि हो। और फिर ह्रीम विद्या तत्व शोधयामी, ह्रीम भुवनेश्वरी का मंत्र है, ह्रीम हमारा प्रणव मंत्र है। ह्रीम से हमारे विद्या तत्व यानी हमारी अज्ञानता दूर हो, शुद्ध विद्या का उदय हो। और क्लीम, क्लीम तो संयुक्त मंत्र है, शिव शक्ति का संयुक्त मंत्र है, इससे शिव तत्व जो है वो हमारा जागृत हो। और एंग रींग क्लींग ये बीज मंत्र मिले, इससे हमारे सभी तत्व जो है वो पवित्र हो जाए। ठीक है, तो सारे तत्वों को हम पवित्र करने के लिए तीन बार जल लेते हैं और जल लेकर के पवित्र करते हैं। जल नहीं है तो केवल जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और मंत्र बायहार्ट हो जाएगा ना, तो सब भावना से करना है। ठीक है, भावना से जो पूजा होती है सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट होती है। उसके बाद धरती माँ का पूजन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर ओम ह्रीम आधार शक्ति नमः, ये धरती का बीज मंत्र है। ह्रीम, ह्रीम यानी भुवनेश्वरी, जो भुवनों की मालिक है, ये धरती है, भुवन है, तो उसकी जो बीज मंत्र है ह्रीम, ये आधार शक्ति है, उसको नमस्कार है। फिर आप जो आसन पे बैठते हैं उसकी पूजन होती है। ओम आग सुरेखे वज्र रेखे ओम पट स्वाहा। फिर आसन पे पांच बिंदियां लगती हैं। ओम पृथ्वे नमः, कुर्माय नमः, अनंताय नमः, विमलाय नमः, योगपीठाय नमः। फिर उसके बाद गुरु परंपरा की पूजन होती है। गुम गुरुभ्यो नमः, परम गुरुभ्यो नमः, पम परात्पर गुरुभ्यो नमः, पम परमेष्टि गुरुभ्यो नमः, सिद्ध सिद्धाश्रमाय नमः, सिद्धाश्रमस्य समस्त ऋषिभ्यो नमः। अब गुरुजन की पूजा हो गई, धरती की पूजा हो गई, आसन की पूजा हो गई। पूछो
चौथा आचमन जो है वो जमीन पर
नहीं नहीं, पीना है, पीने के बाद फिर हाथ धो लेने का बस। तो गुरुओं की पूजा होने के बाद दिक्पाल, दिक्पाल कौन होते हैं? दस डायरेक्शन है, <coughs> टेन कार्डिनल डायरेक्शंस, उनके जो रक्षा करते हैं दसों दिशाओं की, उनको पूजा करते हैं कि भैया हमारी रक्षा करना, हमारी तपस्या हम करने वाले हैं, हम जप करने वाले, आप लोग हमारी रक्षा करना, हम पर कृपा दृष्टि बनाए रखना। फिर गणेश के चार द्वारपाल होते हैं, तो हे गणेश आदि द्वारपाल, आप चारों को हम पूजते हैं। और फिर वो भावना पाप शमन मंत्र, सुबह भी आप लोगों को दीक्षा के समय ये सब कराया।
बारंबार याद करना कि हे देवी, जो हमारे रजोगुण सतोगुण जो भी पाप हुए हमसे, उसको आप नष्ट कर दो, हमको पवित्र बना दो, हमको आपका प्यारा सा बच्चा बना दो, पाउडर वाउडर लगा करके। हम हमेशा गंदे में घुसते हैं, लेकिन आप हमको नहला धुला के प्लीज़ हमको प्यारा सा बच्चा बना दो, हम आपके बच्चे हैं, आपकी गोदी लायक बना दो। बस ऐसे ही बोलना है भावना से, जो संस्कृत में यहाँ पर लिखा है वो तुम भावना से बोल देना। फिर देवी एकदम जब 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 तुमको देवी चमका देगी, देवी ये दीप रूपी जो हृदय रूपी जो दीप है ना, बस आपको चढ़ा रहे हैं, दम दीपनाथाय नमः। और फिर सारे लोगों को याद करना, तो वो पंच जो सार्वभौमिक तत्व हैं ये हमेशा रहते हैं। सूर्य सोमो यमक कालो महाभूतानि पंचच एते शुभ अशुभ सेह कर्मणो भव साक्षिणः, इनको याद करना है। फिर बाधा शमन, कि कोई भी बाधा हमारी पूजा में ना आए तो उनमें से कोई भी एक मंत्र बोल सकते हो आप, दोनों दो मंत्र दिए वहां पर, कोई भी एक मंत्र आप बोल सकते हो। फिर उसके बाद आत्मा की संरक्षण, उसके लिए दुर्गा देवी को याद करना है, ओम दुर्गे रक्षण हुम हुम फट स्वाहा। फिर गणेश जी से प्रार्थना कि हे गणेश जी सारे विघ्नों को दूर करो, हम साधना में लगने वाले हैं। फिर नौ ग्रहों की प्रार्थना, फिर वास्तु पुरुष की प्रार्थना, और भैरव जी से हमेशा आज्ञा लेनी ही है। तो सारे मंत्र आपको करने हैं। फिर अंत में जो आता है संकल्प मंत्र, याद हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो अपने मन से बोल देना, हे देवी माँ, हे देवी भगवती, हे गुरुदेव, हम लोग ये माला मंत्र जप रहे हैं, ग्यारह माला जपने का हमने संकल्प लिया है, आप हमें अपनी तपस्या की शक्ति दीजिए, हमें ग्यारह मंत्र ग्यारह माला जप लें। क्यों जपे? जो भी आपकी इच्छा बोल सकते हो, आपकी मम्मी है वो, मम्मा ये चाहिए, बोल लो, कोई तकलीफ नहीं। और किसी को इच्छा नहीं है, लेकिन बोलते बोलते एक चीज़ को और, और एक प्रैक्टिस करना शुरू करो, मम्मा इच्छा बहुत है क्या करें, लेकिन एक और इच्छा है, बस निष्काम हो जाए। आज तक आपको किसी ने ये नहीं सिखाया होगा कि निष्काम होना, माँ बहुत सकामता है, लेकिन हमारी गुरु माँ ने सिखाया निष्काम होना, नहीं हो रहा है, मम्मा प्लीज निष्काम बना दो। ऐसी रोज प्रार्थना करते करते मम्मा एक दिन निष्काम बना देगी, ठीक है। तो ये तुम्हारे हो गए मंत्र। उसके बाद साधना मंत्र चलते हैं हमारे। तो go to page number twenty six, page number twenty six और ट्वेंटी सेवन के सारे मंत्र आपको अपनी साधना शुरू करने के पहले एटलीस्ट पांच पांच बार तो करने ही है। हम लोग एक एक माला करते थे, बट मुझे पता है कि समय बहुत चला जाता है उसमें, तो एटलीस्ट पांच बार। तो गणेश मंत्र है ओम गम गणपते नमः, फिर गुरु मंत्र है ओम परम तत्वाय नारायण गुरुवे नमः, क्रीम क्रीम त्रिजटाय नमः, क्रीम क्रीम भूतनाथाय नमः, ओम लीव लीम दिव्य चेतनानंदाय लीम ओम स्वाहा, ओम ह्रीम बम भैरवाय नमः। ये सारे दीक्षा के मंत्र आप लोगों को आज मिले हैं, तो कम से कम पांच बार इसको करना पड़ेगा। फिर उसके बाद गायत्री मंत्र ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम, ये आपको पांच बार करना पड़ेगा। फिर चेतना मंत्र ओम ह्रीम मम प्राण देह रोम प्रतिरोम चैतन्य जागृत ह्रीम ओम नमः। फिर अमृत मंत्र दिया गया ओम आत्मन प्राण चैतन्य पुनत्व सिद्धि मैं ह्रीम श्रीम नमः।
फिर शांति मंत्र, सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धनदान सुतान्विता मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। फिर तेजस मंत्र, ओम ह्रीं हुम हुम तेजसे हुम ह्रीं हुम फट। फिर कायाकल्प मंत्र, ओम मम समस्त देह रोम अंतर्बाय जागरे कायाकल्पाय फट। फिर प्रायश्चित मंत्र, ओम भूताय त्वाम देह प्रायश्चित परिमार्जनम देह भूताय फट। ये सारे मंत्रों को कम से कम फाइव फाइव बार करना। फिर आपका जो अनुष्ठान का मंत्र है, समझो आप बारह मंत्र कर रहे हो तो बारह मंत्र ग्यारह ग्यारह माला, फिर आप पूरी ग्यारह माला करोगे, फिर ये सारे मंत्रों को फिर रिवर्स में करना है आपको, ठीक है। साधना कंप्लीट ऐसे होती है। तो रिवर्स में पांच पांच बार कर लो, अगर समय बहुत कम है तीन तीन बार कर लो, अगर और समय कम है एक एक बार कर लो, बट प्लीज वो रिचुअल को पूरे, विधान को पूरे करना, ठीक है।